Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं आपका होस्ट विकास। आज की वीडियो में आप लोगों को चार धाम की यात्रा के बारे में कुछ आवश्यक जानकारी देना चाहता हूं। चार धाम की यात्रा Haridwar से आरंभ होती है। सबसे पहले यमुनोत्री, फिर गंगोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ। आमतौर पर यह यात्रा सभी यात्रियों द्वारा 9 से 10 दिन के अंदर पूरी कर ली जाती है। वहाँ जाने के लिए बसें Haridwar और ऋषिकेश से बनकर चलती हैं, जिनका फेयर 300 से 350 रुपये के आसपास रहता है और जिनकी सहायता से आप बारी बारी से एक एक धाम की यात्रा कर सकते हैं। और अगर आप नए हैं और चार धाम की यात्रा के बारे में कोई जानकारी नहीं है तो आप गढ़वाल मंडल विकास निगम की वेबसाइट से दो धाम या चार धाम पैकेज बुक कर सकते हैं और इसमें पूरे पैकेज की डिटेल डे वाइज शेड्यूलिंग के साथ मौजूद है और टैरिफ में दिखा देता हूँ। पीक टाइम में अप्रैल टू जून में टैरिफ थोड़ा ज़्यादा रहेगा और जुलाई टू नवंबर में टैरिफ थोड़ा कम रहेगा। पैकेज में hotel, breakfast, lunch and dinner सब इंक्लूड रहता है। और इस पैकेज का डिसएडवांटेज सिर्फ यही है कि आपको टाइम बाउंड होकर चलना पड़ता है और आप उतने ही प्लेसेस घूम सकते हैं जितने कि इस पैकेज में इंक्लूड रहते हैं। और दूसरी ओर अगर आप Haridwar से टैक्सी हायर करते हैं तो आपको पर डे के हिसाब से साढ़े चार से पाँच हज़ार रुपये पे करना पड़ेगा। और उस हिसाब से आपकी यात्रा का शेड्यूल क्या रहेगा वो मैं आपको बता देता हूँ। फर्स्ट डे आप Haridwar से यमुनोत्री धाम के लिए चलें और नाइट स्टे करें आप Janki Chatti में। Janki Chatti में होटल्स का टैरिफ काफ़ी एबनॉर्मल रहता है पीक टाइम में, तो आप अपनी एडवांस बुकिंग लेके चलें या फिर Janki Chatti से कुछ किलोमीटर दूर आप अपना होटल बुक करें। सेकेंड डे आप Janki Chatti से यमुनोत्री धाम की यात्रा पैदल पथ मार्ग से करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको अपना बायोमेट्रिक रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है। प्रत्येक धाम की यात्रा करने से पहले आपको अपना बायोमेट्रिक रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है, जैसा कि आप देख रहे हैं। Janki Chatti से यमुनोत्री धाम 5 किलोमीटर तक का ट्रैक है और 2.5 घंटे में आप यमुनोत्री धाम पहुंच जाएंगे। पोनी और पालकी की सुविधा आप ले सकते हैं। पोनी के चार्जेस 2.5 से 3 हज़ार रुपये आने जाने का लगेगा और पालकी का चार्जेस 7 से 8 हज़ार रुपये अप्रोक्स लगेगा। सेकेंड डे आप यमुनोत्री धाम के दर्शन करें और यमुनोत्री धाम के दर्शन करने के बाद आप वापस Janki Chatti आएँ और नाइट स्टे आप उत्तरकाशी में करें। तीसरे दिन आप उत्तरकाशी से Gangotri dham के लिए चलें और Gangotri dham के दर्शन करें और Gangotri dham के दर्शन करने के बाद वापस आते वक्त कुछ समय आप हर्षिल में स्पेंड करें। हर्षिल एक काफ़ी खूबसूरत प्लेस है और नाइट स्टे आप उत्तरकाशी में करें। मतलब आपका डे 2 और डे 3 का नाइट स्टे उत्तरकाशी में ही रहेगा।
फोर्थ डे आप उत्तरकाशी से सोनप्रयाग के लिए चलें और नाइट स्टे आप सोनप्रयाग में करें। फिफ्थ डे अर्ली मॉर्निंग आप सोनप्रयाग से गौरीकुंड जाएं और अपना बायोमेट्रिक रजिस्ट्रेशन करें, क्योंकि पीक टाइम में बायोमेट्रिक रजिस्ट्रेशन काउंटर पर काफ़ी क्राउड होता है। और उसके बाद केदारनाथ धाम की यात्रा को आरंभ करें। गौरीकुंड से केदारनाथ धाम 17 किलोमीटर तक का ट्रैक है। आप पोनी और पालकी की सुविधा ले सकते हैं। पोनी के लिए आपको प्रीपेड काउंटर से टिकट लेना पड़ेगा। वन साइड का चार्जेस पच्चीस सौ रुपये रहता है और वापस आते वक्त आपको अलग से टिकट लेना पड़ेगा। फिफ्थ डे इवनिंग में आप केदारनाथ धाम के दर्शन करेंगे और नाइट स्टे आपका केदारनाथ धाम पर ही होगा। इवनिंग टाइम में दर्शन करते वक्त क्राउड ज़्यादा हो तो आप अर्ली मॉर्निंग दर्शन करने जा सकते हैं। पीक टाइम में जैसे कि अप्रैल, मई और जून में अगर आप विजिट करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा क्राउड होता है यहाँ। सितंबर अक्टूबर मंथ में अगर आप विजिट करते हैं तो काफ़ी कम क्राउड रहता है। नाइट स्टे के लिए टेंट और रेस्ट हाउस की सुविधा है। टेंट में पर पर्सन का चार्जेस साढ़े तीन सौ रुपये अप्रोक्स लगता है और रेस्ट हाउस में स्टे करने के लिए पर पर्सन चार्जेस साढ़े सात सौ रुपये अप्रोक्स रहता है। इनकी ऑनलाइन बुकिंग करने के लिए आप गढ़वाल मंडल विकास निगम की वेबसाइट की हेल्प ले सकते हैं। सिक्स्थ डे आप केदारनाथ धाम से लौटकर दो बजे तक सोनप्रयाग आएंगे। सोनप्रयाग से चलकर नाइट स्टे आप चोपटा में करेंगे या पीपल कोटी में करेंगे। सातवें दिन आप पीपल कोटी से बद्रीनाथ धाम के लिए चलें और बद्रीनाथ धाम के दर्शन करें। सातवें दिन का नाइट स्टे आपका वहीं पर होगा। होटल्स और कार पार्किंग बद्रीनाथ धाम के आसपास ही है। पीक टाइम में अगर आप यात्रा कर रहे हैं तो फिर होटल्स की आप एडवांस बुकिंग लेके चलें। होटल्स की बुकिंग के लिए आप गढ़वाल मंडल विकास निगम की वेबसाइट की हेल्प ले सकते हैं। आठवें दिन अर्ली मॉर्निंग आप बद्रीनाथ धाम से माना विलेज जाइए, दो तीन घंटे वहाँ स्पेंड कीजिए। माना गांव काफ़ी खूबसूरत विलेज है, द लास्ट इंडियन विलेज, और सीनिक व्यूज़ भी काफ़ी अच्छे हैं। वैसे बद्रीनाथ धाम के आसपास घूमने के लिए एक दो प्लेसेस और हैं, जैसे कि वैली ऑफ फ्लावर्स और श्री हेमकुंड साहिब गुरुद्वारा, लेकिन ये सब प्लेसेस घूमने के लिए एक दिन एक्स्ट्रा और लग सकता है। और आफ्टरनून में एक बजे आप बद्रीनाथ धाम से रुद्रप्रयाग के लिए चलें। आठवें दिन का नाइट स्टे आपका रुद्रप्रयाग में होगा। नाइन्थ डे आप रुद्रप्रयाग से Haridwar के लिए चलें, लेकिन कुछ समय आप देवप्रयाग में ज़रूर स्पेंड करें, जहां पर कि दो नदियां अलकनंदा और भागीरथी मिलकर गंगा जी की उत्पत्ति करती हैं और यही गंगा रिवर ऋषिकेश होते हुए Haridwar पहुंचती है। काफ़ी खूबसूरत प्लेस है ये और सीनिक व्यूज़ काफ़ी अच्छे हैं, इसलिए आप थोड़ा टाइम ज़रूर स्पेंड करें।
नाइन्थ डे इवनिंग में आप Haridwar पहुंच जाएंगे और इस तरह से यह यात्रा टैक्सी द्वारा नौ दिन में पूरी कर ली जाती है। अगर आप चार धाम की यात्रा को अच्छे से एंजॉय करना चाहते हैं तो आप एक बारी में दो धाम यमुनोत्री और गंगोत्री को दस दिन में कंप्लीट कीजिए और बाद के दो धाम आप दो तीन साल बाद दोबारा आकर के केदारनाथ और बद्रीनाथ को भी दस दिन में कंप्लीट करें, ताकि उसके आसपास जितने भी सारे खूबसूरत प्लेसेस हैं वो भी आप अच्छे से एंजॉय कर पाओ। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो आप प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स।